तो आज हम लोग जानेंगे LIC के बारे में, life insurance corporation of India, जिसको हिंदी में बोलेंगे भारतीय जीवन बीमा निगम, ठीक है। उसके बारे में बहुत कुछ जानेंगे हम लोग। और ये वीडियो अगर आप अंत तक देखिएगा तो आपका इन्फॉर्मेशन थोड़ा सा बढ़ जाएगा LIC के बारे में। उसके बारे में कुछ फैक्ट्स जानेंगे, उसका बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ें जानेंगे, ठीक है। जानेंगे कि LIC कहाँ पर इन्वेस्ट करता है, वो क्या-क्या हम लोग को प्रोडक्ट देता है, ठीक है, वो क्या-क्या सर्विसेज प्रोवाइड करता है और बहुत कुछ। तो स्टार्ट करते हैं। तो LIC का जो आप सामने देख रहे हैं वो एक लोगो टाइप का है, एम्बलम टाइप का। यहाँ पर ये दिखा हुआ है, दो हाथ है और एक दिया जल रहा है। इसका मतलब ये सिग-, ये सिग्निफाई करता है कि अगर हम हैं तो आपका जीवन सुरक्षित है, ठीक है। और ये L I C, L I C को हिंदी में बोलते हैं भारतीय जीवन बीमा निगम, ठीक है। अब बात करते हैं LIC के बारे में। तो LIC को अगर बड़ा करके बोलें तो बोलता है life insurance, insurance corporation of India, जो कि इंडियन गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है। ये प्राइवेट नहीं है, ये इंडियन गवर्नमेंट के अंदर आ रहा है, ठीक है। तो ये एक ध्यान देने वाली बात है। बहुत सारा इंश्योरेंस कंपनीज जो है वो प्राइवेट है, लेकिन ये जो है वो आपका गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है। और इसका मेन काम क्या है, तो ये इंश्योरेंस कराता है और इन्वेस्टमेंट करता है, ठीक है। इसका हेड कौन है, तो इसका हेड है ministry of finance, government of India, मतलब ये पूरी तरह से गवर्नमेंट कंपनी है, ठीक है। अब अगर बात करें इसका स्लोगन के बारे में, तो इसका स्लोगन है your welfare is our responsibility, मतलब आपका अच्छा, अच्छा करना हमारा जिम्मेदारी है, ठीक है। ये एक तरह से एक्ट लाया गया था LIC act 1956, उसके बाद ये बना, इसलिए इसको बोलते हैं स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशन, ठीक है। जैसे हम बताएं, ये 1 सितंबर 1956 को गठित किया गया था। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई, जो कि इंडिया में पड़ता है, कॉमन सा बात है। अब ये प्रोडक्ट कौन-कौन देता है, ये क्या-क्या हम लोग को बेचता है, ये पब्लिक को क्या-क्या देता है, तो ये देता है लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस, मतलब ज़िंदगी का, अ, सुरक्षा के लिए insurance, life insurance, health insurance, समझ ही रहे हैं, इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट, मतलब इन्वेस्टमेंट हम लोग कैसे कर सकते हैं, और म्यूचुअल फंड देता है, ठीक है। इसका ओनर कौन है, सारा का सारा इसका जो asset है, मतलब जो 100% इसका ओनरशिप जो उसका मालिक है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, ठीक है। इसका अगर asset का बात करें, मतलब इसका अगर जो पूंजी का बात करें, तो वो लगभग three one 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 eight four seven two seven lakhs है, मतलब बहुत ज़्यादा पैसा है इसके पास, ठीक है। अगर हम देखें तो ये बहुत ज़्यादा पैसा है। और ये पैसा किसका है, तो ये पैसा पब्लिक का है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का उस पर ओनरशिप बनता है, ठीक है। इसमें लगभग अभी एक लाख चौदह हज़ार एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं, ठीक है। और जैसे हम बताएं इसका, इसका पेरेंट, अ, कंपनी कौन है, तो इसका पेरेंट है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, मतलब ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत आता है। और अगर इसमें सब्सिडियरी, मतलब इसके अंतर्गत बहुत सारा एजेंसी काम करती है, वो है कौन-कौन से, L I C housing finance, L I C international limited, L I C card service limited, L I C mutual fund limited और I D B I, मतलब industrial development, development bank of India, ठीक है। अगर इसका वेबसाइट का बात करें तो वो आता है W W W dot L I C India dot in, ठीक है। अब जैसे हम बताएं कि LIC तो 1 सितंबर 1956 को गठित किया गया था, ठीक है। उसके बाद LIC को नेशनलाइज कर दिया गया, मतलब बोला कि अब भारत का ये हो गया, मतलब ये एक पब्लिक, पब्लिक सेक्टर टाइप का एक इंटरप्राइज हो गया, ठीक है। ये एक सोशल सेक्टर टाइप का हो गया, ठीक है। लगभग दो सौ चौवा 45 INSURANCE COMPANY को LIC में मिला दिया गया, इसीलिए LIC इतना बड़ा बन गया, ठीक है। लगभग 2019 की अगर बात करें तो इसके पास लगभग 28.3 ट्रिलियन रुपीस का लाइफ फंड है, मतलब आ, हम इन पब्लिक जो है इसमें इन्वेस्ट कर चुकी है लगभग, ठीक है। और इसके पास लगभग 21.4 मिलियन का पॉलिसीज़ ये बेच चुका है, ठीक है। इन्वेस्टमेंट इसका पब्लिक के द्वारा 21.4 मिलियन लैक्स है, करोड़ रुपीज़ है, ठीक है। अभी तक 2018-19 में लगभग लगभग LIC 26 मिलियन क्लेम्स, मतलब जैसे कि किसी का इंश्योरेंस मैच्योर हो गया तो वो पैसा देना, किसी का हेल्थ इंश्योरेंस, किसी का जो भी है, तो ऐसे 26 मिलियन क्लेम्स को LIC सॉर्ट आउट कर चुका है, ठीक है। और इसके पास LIC के पास लगभग 29 करोड़ पॉलिसी होल्डर्स है, मतलब 29 करोड़ आदमी LIC में इन्वेस्ट कर चुका है। सोचिए LIC कितना बड़ा है, ठीक है, कितना इंपॉर्टेंस है LIC का कि LIC आदमी इंडिया में इंसान पब्लिक जो है वो देखता है कि LIC को वो कैसे यूज़ कर सकता है। LIC उसके लिए एक तरह का जीवन रक्षा है, ठीक है, जीवन सुरक्षा का एक गारंटी है। अब अगर स्ट्रक्चर का बात करें कि इसमें कौन कैसे काम करता है, तो सबसे पहले एग्जीक्यूटिव बोर्ड जो, जो डिसीजन लेती है LIC का, वो उसके पास दो आदमी होता है, एक होता है चेयरमैन, एक होता है मैनेजिंग डायरेक्टर, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि कौन सा ऑफिसर का कैसा पोस्ट है। सबसे ऊपर आता है चेयरमैन, फिर आता है एमडी मतलब मैनेजिंग डायरेक्टर, फिर आता है जोनल मैनेजर जो जोन का मैनेजर होता है। फॉर एग्जांपल झारखंड जोन का जो मैनेजर होगा वो तीसरा नंबर पे आता है। फिर आता है सीनियर डिविजनल मैनेजर, फिर आता है डिविजनल मैनेजर, फिर आता है असिस्टेंट डिविजनल मैनेजर, ठीक है, फिर आता है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर और फिर आता है असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजर, ठीक है। LIC को लगभग आठ जोन में बांट दिया गया, बांट दिया गया है। पूरा इंडिया बहुत बड़ा है इसलिए LIC को लगभग लगभग आठ जोन में बांट दिया गया है। सबसे पहले आता है नॉर्थ जोन, उसमें न्यू दिल्ली को लगाया गया है। सेंट्रल जोन जो है वो भोपाल एरिया कवर करता है। ईस्ट जोन जो है वो कोलकाता एरिया कवर करता है। वेस्ट जोन जो है वो मुंबई एरिया कवर करता है। साउथ जोन का जिम्मेदारी चेन्नई के पास है और ईस्ट सेंट्रल जोन जो है वो पटना कवर कर लेता है। नॉर्थ सेंट्रल जोन जो है वो कानपुर कवर कर लेता है और साउथ सेंट्रल जोन जो है वो हैदराबाद कवर करता है, ठीक है। तो हम लोग जान गए LIC के बारे में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ या फिर LIC का बेसिक अच्छे से हम लोग जान चुके हैं, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आप यहाँ तक देख चुके हैं और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए। इस पर कुछ भी अगर क्वेश्चन हो या कुछ भी रिकमेंडेशन हो या कुछ भी सलाह हो या कुछ भी पॉजिटिव फीडबैक हो तो इस पर कमेंट कीजिए और इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.